हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आशीष सिंह लेक्चर्स के इस नए वीडियो में। दोस्तों, ये वीडियो जो है उप सहसंयोजी यौगिक नाम के चैप्टर का सेकंड वीडियो है और इसमें हम लोग उप सहसंयोजी यौगिक का IUPAC नामकरण किस प्रकार किया जाता है उसके बारे में अध्ययन करेंगे। इसके पहले वाले वीडियो में आपका एक उप सहसंयोजी यौगिक कैसे बनता है, इसके अंदर कौन सा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और ये दूसरे यौगिकों से किस प्रकार भिन्न है, ये अपन पढ़ चुके हैं। आज मैं आपको इस वीडियो में थोड़ी बहुत टर्म्स बताऊंगा, उन टर्म्स को बताने के बाद में हम शुरू करेंगे IUPAC नामकरण। पहली टर्म है दोस्तों, जैसा कि आप लास्ट वीडियो में पढ़ चुके हो कि यहां पर एक ऐसा बंदा होता है जो एक दूसरे बंदे को अपना एकाकी युग्म देता है। जैसे यहां पर NH3 है, तो जो आपका NH3 है वो अपना एकाकी युग्म देता है कोबाल्ट को, सही बात है। तो जो एकाकी युग्म को ग्रहण करता है उसे कहा जाता है केंद्रीय परमाणु। तो सबसे पहले आप अपनी कॉपी में एक बात को लिखो कि जो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है उसे अपन क्या कहते हैं, केंद्रीय परमाणु। जो इलेक्ट्रॉन युग्म को देता है, लास्ट वीडियो में अच्छे से समझाया हुआ उसको जरूर देख लेना। जो इलेक्ट्रॉन युग्म को देता है उसको कहा जाता है लिगेंड। उसको क्या कहा जाता है, लिगेंड। इंग्लिश में बोलते हैं L I G A N D। उसको क्या कहा जाता है, लिगेंड। तो जो लेता है इलेक्ट्रॉन को उसको कहते हैं केंद्रीय परमाणु। उसके बाद ये जो है इसको कहते हैं लिगेंड, जो इलेक्ट्रॉन देने का काम करता है। जैसे यहां देखें तो ये आपका है केंद्रीय परमाणु, इलेक्ट्रॉन लेने वाला, और ये जो भाई साहब हैं जो इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं वो सीएन है, और सीएन आपका कहलाता है लिगेंड। ठीक है दोस्तों, क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट। अभी लिगेंड के अलग-अलग प्रकार होते हैं, उसके बाद बहुत सारी परिभाषाएं हैं, वो मैं इस वीडियो में कवर नहीं कर रहा। इस वीडियो का मेन टारगेट है आपको IUPAC नामकरण सिखाना। तो IUPAC नामकरण सिखाने के लिए आपको एक बात अच्छे से पता होनी चाहिए कि गुरु कोष्टक के अंदर, ये गुरु कोष्टक है, है ना, इस गुरु कोष्टक के अंदर जो बंदा एकाकी युग्म को ग्रहण करता है उसको केंद्रीय परमाणु कहते हैं, और जो एकाकी युग्म को प्रदान करता है उसको लिगेंड कहते हैं। इस चैप्टर को जिस तरह से मैं स्टेप बाय स्टेप पढ़ाऊं आप वैसे ही पढ़ते जाना, लास्ट में ये चैप्टर आपके लिए एकदम मक्खन हो जाएगा। तो टेंशन की कोई बात नहीं है, बस ध्यान से सुनते जाना। तो गुरु कोष्टक के अंदर ये ले रहे हैं भाई साहब केंद्रीय परमाणु, देने वाले लिगेंड। गुरु कोष्टक के अंदर ग्रहण करने वाला केंद्रीय परमाणु, देने वाला लिगेंड। ग्रहण करने वाला एक ही होता है, देने वाले अनेक होते हैं, और ग्रहण करने वाला लगभग डीएनएफ ब्लॉक का सदस्य होता है। तो आप जानते हो कि कोबाल्ट डीएनएफ ब्लॉक का मेंबर है, मतलब बीच वाला मेंबर है, ये भी भाई साहब डी ब्लॉक के मेंबर है, तो इनके पास खाली जगह रखी होती है, तो ये इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करते हैं। ओके, और देने वाले बंदे के पास हमेशा एक एकाकी युग्म एक्स्ट्रा होता है। जैसे यहाँ पे सीएन है तो सीएन माइनस है, तो सीएन माइनस जो है वो अपने इलेक्ट्रॉन दे रहा होता है, इसलिए यहाँ पे सीएन माइनस किसकी भूमिका निभाता है? लिगेंड की भूमिका निभाता है। ठीक है, आया मजा, क्लियर हो गया यहाँ तक? आगे सुनो। अब आपको एक बात और पता होनी चाहिए कि इस गुरुकोष्टक के ऊपर, इस गुरुकोष्टक के ऊपर प्लस में आवेश है या माइनस में आवेश है। एक बात जो आपको बहुत मुख्य रूप में पता होनी चाहिए वो ये है कि इस गुरुकोष्टक के ऊपर प्लस आवेश है या इस गुरुकोष्टक के ऊपर माइनस आवेश है। कैसे पता लगाएंगे? बहुत सिंपल है। इस गुरुकोष्टक के बाहर कौन है? सीएल। सीएल कैसा होता है? थोड़ा बहुत कॉमन सेंस तो होना चाहिए दोस्तों। सीएल माइनस होता है, ठीक है, ओके, तो सीएल माइनस होता है। कितने सीएल है? तीन। इसका मतलब ये तीनों सीएल के ऊपर आवेश कितना होगा? माइनस का तीन। इस माइनस के तीन को बैलेंस करने के लिए, इस माइनस के तीन को बैलेंस करने के लिए इस गुरुकोष्टक के ऊपर कितना चार्ज होना चाहिए? प्लस का तीन। मतलब आपका जो गुरुकोष्टक है, आपका जो गुरुकोष्टक है वो धनायन है और ये बंदा ऋणायन है। ओके, इधर देखते हैं कि पोटेशियम, सोडियम का भाई, सोडियम कौन होता है? Na plus, K plus, है ना, सोडियम का परिवार का सदस्य है, तो ये भाई साहब जो है वो प्लस है। एक के के ऊपर प्लस वन, चार के के ऊपर प्लस का चार। इस प्लस के चार को बैलेंस करने के लिए इस गुरुकोष्टक नाम की चीज पे होना चाहिए माइनस का चार्ज। इसका मतलब यहां पे गुरुकोष्टक जो है वो धनावेश है, मतलब धनायन है, और ये पूरा हिस्सा ऋणायन है। ये भाई साहब धनायन है और ये भाई साहब ऋणायन है। तो सबसे पहले ये पता लगाना बहुत जरूरी है कि आपका गुरुकोष्टक जो है, आपका गुरुकोष्टक जो है वो प्लस में है या माइनस में है, क्योंकि नामकरण संस्कार, नामकरण संस्कार के जो रूल है वो दोनों के लिए थोड़े अलग-अलग होते हैं। अगर आपका गुरुकोष्टक वाली चीज अगर प्लस में है तो अलग रूल चलता है और गुरुकोष्टक वाली चीज माइनस में है तो अलग रूल चलता है। इसलिए आपको दोनों के रूल समझने से पहले ये पता लगाना आना चाहिए कि कौन मुन्ना प्लस में है और कौन मुन्ना माइनस में है। ठीक है, यहां तक। चलिए अब रूल नंबर वन सीखते हैं। रूल नंबर वन सिखाने के लिए मैं आपको एक छोटा सा बंदे का नाम बताता हूं, NaCl। NaCl का नाम जानते हो ना? Na plus होता है, Cl minus होता है। इसको कहते हैं सोडियम क्लोराइड। क्या बोलते हैं इसको? Sodium chloride. एक बात बताओ, सोडियम धनायन है, क्लोराइड ऋणायन है, मतलब पहले किसका नाम लिखते हैं? धनायन का, फिर किसका नाम लिखते हैं? ऋणायन का। वेरी गुड। तो एक बात हमेशा याद रखना, ऐसे ही इनका नामकरण संस्कार करने में भी पहले धनायन का नाम आता है, उसके बाद ऋणायन का नाम आता है, और चाहे इधर करेंगे तो भी धनायन का नाम पहले आएगा, ऋणायन का नाम बाद में आएगा। हमेशा इस बात को ध्यान रखना है, जो बंदा इस चीज को भूल गया उसका खेल खत्म है। तो उसको सबसे पहले ये बात याद रखनी है कि धनायन का नाम पहले आता है और ऋणायन का नाम बाद में आता है। रूल नंबर टू, यहां पे धनायन जो है वो गुरु कोष्टक में है। धनायन किसमें है? गुरु कोष्टक में है। इसमें सबसे पहले क्या लिखा जाएगा? गुरु कोष्टक के अंदर दो लोग होते हैं, एक तो लिगेंड होता है और एक केंद्रीय परमाणु होता है। तो पहले नाम आएगा लिगेंड का, उसके बाद नाम आएगा केंद्रीय परमाणु का, और केंद्रीय परमाणु की जो ऑक्सीकरण अवस्था है OS, वो ब्रैकेट में लिखी जाएगी। और इस तरह से जो ब्रैकेट के अंदर है उसका नाम संपन्न होगा, बाद में जो ऋणायन है उसका नाम बाहर लिखा जाएगा। और एक बात याद रखना, ऋणायन की संख्या नहीं बताई जाएगी। अब ये सब समझ में आ जाएगा, टेंशन नहीं है। एक बार मैं स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूं, उसको समझो। ये कमाल फॉर्मूला आपको नामकरण संस्कार में यूं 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 मक्खन कर देगा। इधर देखो, इधर ऋणायन किसमें है? गुरु कोष्टक में। तो सबसे पहले नाम धनायन का आएगा। अब धनायन गुरु कोष्टक के बाहर है तो संख्या नहीं बताई जाएगी, संख्या नहीं बताएंगे, संख्या नहीं बताएंगे, बताएंगे, देख लेना भैया। जो बाहर है, गुरु कोष्टक के बाहर है, उसकी संख्या नहीं बताएंगे। बाहर ऋणायन है तो उसकी संख्या नहीं बताएंगे, गुरु कोष्टक के बाहर धनायन है उसकी संख्या नहीं बताएंगे। गुरु कोष्टक में वही तरीका, पहले लिगेंड लिखेंगे, उसके बाद केंद्रीय परमाणु, और एक बात बहुत खास है कि केंद्रीय परमाणु का नाम बदलेगा। जो नाम बदलेगा बताऊंगा, केंद्रीय परमाणु का नाम बदलेगा। उसके बाद गुरु कोष्टक में, बेसिक कोष्टक में उसकी ऑक्सीकरण संख्या। बस इतने से रूल है, ये दो रूल याद कर लो, सारे के सारे नामकरण संस्कार चुटकियों में कर लोगे, मक्खन कर लोगे। अब तो मुझे प्रैक्टिस करवानी है ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो सके।
ध्यान से सीखना बच्चों, बहुत मजा आने वाला है, बहुत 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 मजा आने वाला है। शुरू करते हैं, शुरू करें। और यहां आप लिख सकते हो लिगेंड संख्या सहित, चाहो तो यहां भी लिख सकते हो लिगेंड संख्या सहित। चलो शुरू करते हैं, ध्यान से सुनना। इसका नामकरण संस्कार करते हैं। सबसे पहले नामकरण संस्कार में मैंने आपको क्या बताया था कि ये पता लगा लो प्लस कौन है माइनस कौन है। पता लगा लिया आपने कि बाहर सीएल भाई साहब बैठे हैं, तीन सीएल है मतलब तीन माइनस है, उसको बैलेंस करने के लिए इन भाई साहब के ऊपर तीन प्लस होना चाहिए। बहुत बढ़िया, चल गया पता। अगर धनायन आपका गुरुकोष्ठक में है, मतलब आपका गुरुकोष्ठक वाला पार्ट धनायन है, तो क्या करना है, सबसे पहले लिगेंड को संख्या सहित लिखना है। तो मुझे बताओ इसके अंदर लिगेंड कौन है, NH3। तो NH3 का नाम आपको पता होना चाहिए कि NH3 को एमीन कहते हैं। तो लिगेंड के नाम आपको पता होने चाहिए। आप एक काम करना, जो हमारी एप्लीकेशन है उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना, उसके अंदर मैं एक पीडीएफ बांट रहा हूं सबको फ्री। उस पीडीएफ के अंदर जितने भी लिगेंड के नाम हैं वो सारे लिखे हुए मिलेंगे। आप जाकर के उसको याद कर लेना कि जैसे अमीन है, NH3 कहीं भी आएगा तो उसके लिए क्या लगेगा, अमीन लगेगा। जैसे कार्बन के Nomenclature में आपने याद किया था ना, F को फ्लोरो कहते हैं, Cl को क्लोरो कहते हैं, Br को ब्रोमो कहते हैं, I को आइडो कहते हैं। वैसे ही NH3 को लिगेंड के रूप में क्या कहा जाता है, एमीन कहा जाता है। ऐसे ही मैं आपको बता दूं, ये जो CN भाई साहब हैं, इन CN भाई साहब को साइनो कहा जाता है। तो ये तो आपको याद करना ही पड़ेगा। चलो सुनो, तो सबसे पहले लिगेंड को लिखना है संख्या सहित। कितने लिगेंड है, NH3 है, NH3 को क्या कहते हैं, एमीन कहते हैं। कितने NH3 है, छह है। छह को क्या बोलते हैं, एक को बोलते हैं मोनो, दो को डाई, तीन को ट्राई, चार को पेंटा, पांच को, चार को टेट्रा, पांच को पेंटा, छह को हेक्सा कहते हैं। तो यहां पे लिगेंड संख्या सहित, तो छह लिगेंड है, हेक्सा। लिगेंड का नाम क्या है, एमीन, हेक्सा एमीन। लिगेंड का नाम पूरा हो गया। उसके बाद केंद्रीय परमाणु का नाम, केंद्रीय परमाणु कौन है, कोबाल्ट। तो कोबाल्ट को कोबाल्ट ही कहते हैं, तो सिंबल लिख लो कोबाल्ट। उसके बाद ब्रैकेट में केंद्रीय परमाणु की ऑक्सीकरण अवस्था। अब केंद्रीय परमाणु की ऑक्सीकरण अवस्था कैसे निकाली जाएगी, ध्यान से सुनना और सीखना। इसकी ऑक्सीकरण अवस्था X मान लो, अमोनिया, NH3 के ऊपर कोई आवेश नहीं है, NH3 के ऊपर कोई आवेश नहीं है, NH3 के ऊपर कोई आवेश नहीं है, तो जीरो। प्लस में एक Cl के ऊपर कितना आवेश होता है, माइनस वन, तीन Cl के ऊपर कितना है, माइनस थ्री, बराबर। इस पूरे के ऊपर कोई आवेश नहीं है, इस पूरे के ऊपर कोई आवेश नहीं है, क्योंकि इसका प्लस तीन इसके माइनस तीन को काट देगा, तो इस पूरे के ऊपर कोई आवेश नहीं है, बराबर जीरो। एक्स बराबर कितना आ रहा है, तीन आ रहा है। इसका मतलब कोबाल्ट की ऑक्सीकरण अवस्था तीन है, तो तीन रोमन में लिखोगे एक दो तीन।
फिर से एक बार करके दिखाता हूं। जैसे मान लो आपको ये लिखा हुआ मिले cobalt N H three six C L three, आपको लिखना है तो कोबाल्ट का एक्स मान लो, एन एच थ्री का जीरो, जीरो को छह से गुणा करो तो भी जीरो ही आएगा, एक सी एल का माइनस वन, तीन सी एल का माइनस थ्री बराबर जीरो, तो एक्स is equal to कितना आ गया, प्लस तीन आ गया। ठीक है, उसके बाद ये काम खत्म हो गया, गुरु कोष्टक का नाम पूरा हो गया। फिर बताना है ऋणायन को। ऋणायन कौन है? क्लोरीन। क्लोरीन जब ऋणायन के रूप में सामने आता है तो क्या लगता है? Chloride, sodium chloride. तो यहां पे ऋणायन है Cl minus, और Cl minus को क्या बोलते हैं? क्लोराइड कहते हैं। तो क्या यहां पे मैं लिखूं कि Cl minus तीन है, क्या मैं लिखूं ट्राइक्लोराइड, क्या मैं लिखूं ट्राइक्लोराइड या सिंपल लिख दूं क्लोराइड? आप खुद बताओ मेरे को। वहां साफ साफ लिखा हुआ है संख्या नहीं बताएंगे, संख्या नहीं बताएंगे। तो जो कोष्टक के बाहर है उसकी संख्या नहीं बताएंगे, बस इतना बताएंगे कि क्लोराइड है। तो यहां पे ट्राई क्लोराइड नहीं लिखना है, केवल क्लोराइड लिखना है। यही हो गया इसका नाम। अब मन में सवाल आ रहा होगा कि सर संख्या क्यों नहीं बताएंगे, जब बताएंगे ही नहीं कि Cl तीन है तो कैसे काम चलेगा। अभी क्लियर करूंगा, बट मेरी बात को पहले समझो कि नामकरण संस्कार कैसे किया। ये तरीका आपके सामने लिखा है, पहले पता लगाओ गुरु कोष्टक प्लस है कि माइनस है, उसके बाद अगर प्लस है तो सबसे पहले लिगेंड को संख्या सहित लिखो, हेक्सा अमीन। लिगेंड के नाम क्या होते हैं वो आपके पास आ जाएगा, और वो आपके पास एक स्पेशल वीडियो के अंदर, मतलब एक स्पेशल पीडीएफ में आएगा जो एप्लीकेशन में मिलेगी आपको। दूसरी बात, NH3 जो है आपका अमीन हो गया छह हेक्सामीन। उसके बाद केंद्रीय परमाणु लिखो, केंद्रीय परमाणु लिख लिया, ऑक्सीकरण अवस्था निकालना सिखा दिया, रोमन में लिख दो। बाद में ब्रैकेट का नाम खत्म होने के बाद ऋणायन की संख्या नहीं बताएंगे, ऋणायन Cl है तो केवल क्लोराइड लिखेंगे, बात खत्म। इधर आते हैं, इसका नामकरण संस्कार करते हैं, ध्यान से सीखना। इसके नामकरण संस्कार में सबसे पहले कौन है? धनायन। ऋणायन जो है वो गुरु कोष्टक में है, तो लिखेंगे पहले धनायन को ही, संख्या नहीं बताएंगे। जो गुरु कोष्टक के बाहर है संख्या नहीं बताएंगे। कौन है गुरु कोष्टक के बाहर? पोटेशियम। कितना है? चार। तो टेट्रा पोटेशियम नहीं लिखेंगे, केवल क्या लिखेंगे? पोटेशियम। अब आगे कोष्टक के अंदर, गुरु कोष्टक में कौन है? लिगेंड है। संख्या सहित बताओ कौन है लिगेंड? सीएन। कितना है? छह। तो हेक्सा, सीएन को साइनो बोलते हैं, हेक्सा साइनो। उसके बाद केंद्रीय परमाणु कौन है? अब ध्यान रखना, यहां केंद्रीय परमाणु है आयरन। मैंने आपको कहा जब ये ऋणायन में आएगा, जब ये ऋणायन में आएगा, जब ये ऋणायन में आएगा तो नाम बदलेगा। अब वो बदला हुआ नाम भी आपको याद रखना पड़ेगा कि Fe को क्या कहते हैं, ये भी मैं आपको पीडीएफ में दूंगा। उसी पीडीएफ में लिखा होगा कि जब आपका बंदा, जब आपका केंद्रीय परमाणु जो है वो आपको मिलेगा किसके अंदर, जब वो आपको मिलेगा ऋणायन वाले भाग में, यहाँ केंद्रीय परमाणु ऋणायन वाले भाग में है तो उसके नाम के आगे एट लगेगा और आपका जो आयरन है वो बन जाएगा फेरेट। क्या बन जाएगा? फेरेट। ऐसे ही मैं आपको और बताता हूं कैसे कैसे चलता है। तो यहां पे फेरेट काम में लिया जाएगा। आराम से डाइजेस्ट करो, फिर अपन देखते हैं। तो ये एक खास बात है जो याद रखनी है अपन को कि आपका ऋणायन गुरुकोष्ठक अगर ऋणायन वाले भाग में हो तो यहाँ पे केंद्रीय परमाणु को Fe को आयरन की जगह क्या लिखेंगे? फेरेट लिखेंगे। तो पोटेशियम हेक्सासाइनोफेरेट। अब अपन को इसका क्या करना है? ऑक्सीकरण अवस्था देखनी, ध्यान से देखना, बहुत सिंपल है। निकालते हैं, किसका निकालना है? Fe का। यहां करते हैं K four F E C N six, check करते हैं। पोटेशियम का कितना होता है? प्लस वन, चार पोटेशियम है, प्लस का चार, प्लस आयरन का एक्स मान लो क्योंकि इसी का अपन को चाहिए। सी एन का होता है माइनस का वन, छह सी एन है, माइनस का छह बराबर जीरो, क्योंकि पूरे के ऊपर कोई आवेश नहीं, पूरे के ऊपर कोई आवेश नहीं है। तो यह आ गया एक्स माइनस का दो बराबर zero, x is equal to दो, मतलब यहाँ पे आएगा रोमन के अंदर ऑक्सीकरण अवस्था दो। वापस समझ लो, के का प्लस वन होता है, चार के का प्लस का चार होगा, एफ ई का एक्स मान लो, सी एन का माइनस वन तो माइनस का छह बराबर जीरो, एक सी एन का माइनस वन, छह सी एन का माइनस छह, पूरे के ऊपर कोई आवेश नहीं है, जीरो, एक्स माइनस दो बराबर zero, x is equal to plus का दो। ठीक है, लिख दिया। तो इस प्रकार से आप क्या कर दोगे, IUPAC नामकरण। बस याद रखना जो मैंने बात बताई, पहले देखना कोष्टक के अंदर भैया प्लस में है कि माइनस में है। अब आप जो दिमाग में आ रहा होगा कि जो गुरु कोष्टक के बाहर है उसकी संख्या क्यों नहीं बताएंगे, जो गुरु कोष्टक के बाहर है उसकी संख्या क्यों नहीं बताएंगे। कोई भी नाम सही कब होता है? जब उस नाम को बुलाने में बंदा आ जाए। फॉर एग्जाम्पल आपने बोला राजू, तो जिसका नाम राजू है वो आ जाना चाहिए ना। अगर आपको आपके नाम से पुकारा जा रहा है और अगर आप आ जाते हो तो आपका नाम सफल है, सही है। बिल्कुल वैसे ही अगर इसका ये नाम है तो इससे अगर मैं वापस से यौगिक बनाऊं तो ये बन जाना चाहिए। अगर इसका ये नाम है, इसका नाम ये है, तो इससे अगर मैं वापस यौगिक बनाऊं तो बन जाना चाहिए। मैं आपको बना के दिखाता हूं, फिर आपको समझ में आएगा कि यहां पे टेट्रा पोटेशियम क्यों नहीं लिखा और यहां पे ट्राई क्लोराइड क्यों नहीं लिखा। देखना, सबसे पहली बात, रोमन संख्या के बाहर जो लिखा हुआ है वो आपका केंद्रीय परमाणु है। तो रोमन संख्या के पास लिखा है कोबाल्ट, इसका मतलब कोबाल्ट केंद्रीय परमाणु है। पहले कोबाल्ट आ गया, बाद में आपका क्लोराइड आया, इसका मतलब आपका गुरु कोष्ठक प्लस है और फिर ये माइनस है, तभी इसका नाम पहले लिखा है लॉजिक के अकॉर्डिंग। कोबाल्ट से कौन जुड़ा हुआ है? कोबाल्ट से जुड़ा हुआ है हेक्सा अमीन। अमीन हम लोग जानते हैं NH3, तो NH3 जुड़ा हुआ है, कितना जुड़ा हुआ है? हेक्सा छह। और इस डब्बे के ऊपर जितना भी आवेश है उसको कौन बैलेंस कर रहा है? क्लोराइड। अब कितने Cl होने चाहिए ये पता लगेगा उससे जो आपने ब्रैकेट में दे रखा है ऑक्सीकरण अवस्था। देखना, कोबाल्ट की ऑक्सीकरण अवस्था ब्रैकेट में कितनी दे रखी है आपने? तीन, प्लस का तीन। NH3 की कितनी होती है? पूरा जग जानता है NH3 की ज़ीरो होती है। तो इसका मतलब इस पूरे डब्बे पे कितना चार्ज हो गया? प्लस थ्री। ये इसी नाम के अंदर आपने बता दिया, ये इसी नाम में आपने बता दिया। अब इस प्लस थ्री को बैलेंस करने के लिए आप किसको यूज़ कर रहे हो? क्लोराइड को। यहाँ पे क्लोराइड कितने लगाने चाहिए? जब आपको इसने बता दिया कि यहाँ पे प्लस थ्री है और ये भाई साहब ज़ीरो पे आप जानते हो, तो डब्बे के ऊपर प्लस थ्री चार्ज है, उसको क्लोराइड से बैलेंस करना है, तो खुद के ही कॉमन सेंस से आप समझ जाओगे कि तीन प्लस को बैलेंस करने के लिए तीन माइनस चाहिए, मतलब सी एल तीन चाहिए। तो मुझे कहीं भी ये लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ी इसके अंदर, इसके नाम में कि Cl की आवश्यकता तीन है। बस मुझे अगर मैं केंद्रीय परमाणु की ऑक्सीकरण अवस्था लिख दूँ तो उसकी सहायता से आप अपने आप पहुँच जाओगे कि डब्बे पे कितना प्लस है और डब्बे पे जितना प्लस है उसके हिसाब से कितना माइनस चाहिए आप खुद कैलकुलेट कर लोगे। इसीलिए दोस्तों जो ब्रैकेट के बाहर होते हैं उनका नाम नहीं बताया जाता है। इधर करके देखते हैं। सबसे पहले लिखा है पोटेशियम, बाद में आपका लिखा हुआ है केंद्रीय परमाणु, और वो भी ऐसे नाम बिगड़ा हुआ, आयरन को फेरेट लिखा हुआ है। जब ऐसे एट लिखा हुआ हो ना लास्ट के अंदर, तो ये एट आपको ये बताता है कि आपका धातु जो है, वो जो परमाणु है आपका, वो गुरुकोष्टक में है और उस पर माइनस है। तो इसका मतलब गुरुकोष्टक वाली चीज़ जो है वो माइनस है। इस नाम को देख के समझ में आ जाता है। जैसे यहाँ पे कोबाल्ट, अगर ये कोबाल्ट माइनस में होता ना तो कोबाल्टेट बोलते हैं उसको, कोबाल्टेट बोलते हैं उसको। तो आपका Fe जो है इस तरह से है। Fe का ऑक्सीकरण अवस्था भी दे रखी है दो है, ठीक है। हेक्सासाइनो, Fe के साथ में कितने सीएन लगे हुए हैं? छह। अब आप समझना कि इस डब्बे पे कितना आवेश है अपन निकालते हैं। Fe दो दे रखा है, प्लस का दो, सीएन एक सीएन के ऊपर माइनस वन, हेक्सासाइनो छह सीएन है, माइनस का छह, कितना आया? माइनस का चार। इसका मतलब इस पूरे डब्बे पे कितना चार्ज है? माइनस का चार्ज। इस माइनस के चार को बैलेंस करने के लिए कौन बंदा है? पोटेशियम। सब जानते हैं एक पोटेशियम पे प्लस वन होता है। तो अगर आप ये निकाल चुके हो कि इस डब्बे के ऊपर चार माइनस है, तो उसको बैलेंस करने के लिए चार पोटेशियम चाहिए होंगे, मतलब के फोर। कहीं भी लिखना नहीं पड़ा, कहीं भी लिखना नहीं पड़ा कि पोटेशियम चार चाहिए, डायरेक्ट देख के पता चल गया कि अगर इतनी जानकारी दे रखी है, उसने बता रखा है ना कि एफ दो वाला है, हेक्सा साइनो है, तो एफ अगर दो वाला है और छह साइनो है डब्बे के अंदर, तो एफ का प्लस टू पता है, दे रखा है उसने, सी एन का माइनस का छह बराबर कितना है? माइनस का चार्ज, मतलब गुरु कोष्टक के ऊपर माइनस चार है, उसको बैलेंस करने के लिए कौन है? पोटेशियम। माइनस के चार को बैलेंस करने के लिए कितने पोटेशियम चाहिए? चार, तो के फोर। ये फोर उसको लिखना नहीं पड़ा, ये फोर उसको संख्या बतानी नहीं पड़ी, अपने आप हमने निकाल लिया। और आप सोचो जब नाम से यौगिक बन गया सही सही, तो इसका मतलब लिखा हुआ नाम सही था, नाम से यौगिक बन गया सही सही, इसका मतलब लिखा हुआ नाम सही था। राजू बोला, राजू आया, सिंपल। ये बोला तो ये आया, ये बोला तो ये आया। कहीं भी इस थ्री को बताने की ज़रूरत नहीं पड़ी और कहीं भी इस फोर को बताने की ज़रूरत नहीं पड़ी। सिंपल, कंसेप्चुअल। अब आराम से आप फ़ोटो खींच सकते इसके बाद मैं इसका एक एग्जांपल और देता हूँ और इसका एक एग्जांपल और देता हूँ, फिर आप जाकर के लिगेंड के नाम वगैरह याद करके आना, फिर अपन एप्लीकेशन में एक टेस्ट रखेंगे नामकरण का, फिर उस टेस्ट को मैं सॉल्व करवाऊँगा, नामकरण खलास। चलिए जी, अब ये दो एग्जांपल और करते हैं ताकि अपन को ये रूल अच्छे से क्लियर हो। एक रूल में खत्म कर दिया अपन ने। देखो, सबसे पहले पता लगाओ कि गुरु कोष्टक वाली चीज़ प्लस में है कि माइनस में है। अगर प्लस में है तो ये वाले रूल फॉलो होंगे, और अगर गुरु कोष्टक वाली चीज़ माइनस में है तो ये वाले रूल फॉलो होंगे। ओके जी, इसमें देखा जाए तो गुरु कोष्टक के बाद सीएल है, सीएल पे होता है माइनस वन, मतलब गुरु कोष्टक प्लस में है, मतलब ये वाले रूल फॉलो होंगे। यहां देखा जाए तो आपका गुरु कोष्टक के बाहर है पोटेशियम, पोटेशियम पे होता है प्लस वन, तीन पोटेशियम है तो ये हो गया प्लस थ्री, तो गुरु कोष्टक होना चाहिए माइनस थ्री पे, मतलब ये क्वेश्चन जाएगा इस श्रेणी में। तो सबसे पहला काम तो आपको ये करना है कि पता लगाना है कि गुरु कोष्टक पे प्लस है या गुरु कोष्टक पे माइनस है। अब इसको अपन यहाँ शिफ्ट कर देते हैं क्योंकि ये क्वेश्चन इस कैटेगरी का है, हमें पता चल चुका है कौन क्या है। कोबाल्ट, सीएन, NO2, चलिए बात खत्म। अब पता लगाते हैं कि इसके अंदर केंद्रीय परमाणु कौन है और लिगेंड कौन है। ध्यान से समझना, गुरुकोष्टक के अंदर ग्रहण करने वाला बंदा है कोबाल्ट, और कोबाल्ट है आपका केंद्रीय परमाणु। ये CO3 कौन है? CO3 to minus आपको याद होना चाहिए कार्बोनेट, तो CO3 to minus जो है वो लिगेंड है, और NH3 amine आप जानते हो ये भी क्या है, लिगेंड है। CO3 to minus को बोलते हैं कार्बोनेटो, क्या बोलते हैं, कार्बोनेटो, और NH3 को क्या बोलते हैं, एमीन। ये तो मैंने आपको बताया ना, पीडीएफ मिलेगी उसमें याद करना पड़ेगा कि किस लिगेंड को क्या बोलते हैं। तो CO3 to minus को बोलते हैं कार्बोनेटो और NH3 को बोलते हैं अमीन। तो ये दोनों यहाँ पे लिगेंड है। लिगेंड अलग-अलग टाइप के हो सकते हैं, केंद्रीय परमाणु एक ही होता है। उसके बाद ये आपका Cl हो गया, ठीक है। अब जब नाम लिखना शुरू करेंगे तो क्योंकि धनायन वाला पार्ट गुरुकोष्टक में है, पहले इसका नाम आएगा, तो लिगेंड संख्या सहित। अब दो तरह के लिगेंड है, एक तो कार्बोनेटो, एक अमीन। किसको पहले लिखें? तो जो अल्फाबेट में अंग्रेजी वर्णमाला में पहले आता है उसको पहले लिखेंगे। अमीन का ए, कार्बोनेटो का सी। तो एबीसीडी में ए पहले आता है तो पहले अमीन को लिखा जाएगा लिगेंड संख्या सहित, और अगर एक से ज्यादा लिगेंड हो तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में करना है, जैसे अपन कार्बन के IUPAC नामकरण में करते थे। चलिए साहब आगे देखो, कितने अमीन है? पाँच अमीन है, तो पेंटा, दो के लिए डाई, तीन के लिए ट्राई, चार के लिए टेट्रा, पाँच के लिए पेंटा, तो पेंटा अमीन, क्योंकि NH3 है, पेंटा अमीन। साथ में कौन है? उसके बाद लिखेंगे इसको, ये कौन है? कार्बोनेटो। कितना है? CO3 एक ही है, तो कार्बोनेटो। जब एक ही है तो सिंपल कार्बोनेटो लिख दो। एक बात याद रखना, कोबाल्ट में सी बड़ा होता है, ओ छोटा होता है, ये कोबाल्ट है। और जब कार्बोनेटो लिखा होता है मतलब कार्बोनेट होता है, तो सी बड़ा ओ भी बड़ा, क्योंकि ये कार्बन है, ये ऑक्सीजन है। यहाँ पे ये अपने आप में एक प्रतीक है कोबाल्ट का। तो लिखते वक्त बच्चे गलती कर देते हैं, कभी-कभी सी को और ओ को सेम बना देंगे, बोलेंगे कोबाल्ट है, नहीं, ये कार्बन है, ये ऑक्सीजन है। कोबाल्ट लिखना है तो सी बड़ा लिखो, ओ छोटा लिखो, ठीक है, याद रखना। तो लिगेंड संख्या सहित पेंटा अमीन कार्बोनेटो, पेंटा अमीन कार्बोनेटो। केंद्रीय परमाणु का नाम कौन है? कोबाल्ट। और धनायन वाले भाग में सिंपल नाम लिख दो, कोबाल्ट। ब्रैकेट में आएगी ऑक्सीकरण संख्या, निकालते हैं ऑक्सीकरण संख्या, इसकी एक्स मान लो। कार्बोनेट कितना आवेश है? माइनस का टू, प्लस अमीन NH3 के ऊपर होता है जीरो, Cl के ऊपर माइनस वन बराबर जीरो, तो x minus three बराबर जीरो, x बराबर आ गया प्लस का तीन। इसका मतलब जो ऑक्सीकरण संख्या आई है वो आई है प्लस का तीन, उसको लिख दो रोमन संख्या में, टक टक टक, काम खत्म। ऋणायन, ऋणायन कौन है? क्लोराइड। संख्या नहीं बताएँगे तो सिंपल क्या लिख देंगे? क्लोराइड। नामकरण संस्कार संपन्न हुआ। अब एक बात ध्यान रखना, इससे वापस नाम लिख के दिखाता हूं। कोबाल्ट प्लस वाले पार्ट में लिखा हुआ है, पहले लिखा हुआ है, इसका मतलब गुरु कोष्टक प्लस में है। कोबाल्ट आपका केंद्रीय परमाणु है। पेंटा अमीन पांच आपके NH3 हैं। कार्बोनेटो एक ही कार्बोनेटो है, एक ही CO3 है। कोबाल्ट के ऊपर थ्री है, मतलब कोबाल्ट पे प्लस थ्री है, बता रखा है। NH3 पे जीरो होता है, कार्बोनेटो के ऊपर माइनस का टू होता है। सॉल्व करेंगे प्लस का वन आ रहा है। अगर इसके ऊपर प्लस वन है तो कितने Cl चाहिए बैलेंस करने के लिए? केवल एक चाहिए। तो इससे नाम बना लिया, नाम से वापस ये बना लिया, इसका मतलब लिखा हुआ नाम बिल्कुल सही था। इधर आते हैं, यहां पे आपको पता चल गया गुरु कोष्टक ऋणायन है, इसका मतलब सबसे पहले धनायन का नाम लिखा जाएगा, संख्या नहीं बताएंगे। कौन है धनायन? पोटेशियम। तो सिंपल क्या लिख देंगे? पोटेशियम। इसके बाद ब्रैकेट में आएगा गुरुकोष्टक में सबसे पहला नाम लिखा जाएगा लिगेंड को संख्या सहित। कौन है लिगेंड? दो लिगेंड हैं, एक आपके पास सीएन है, सीएन को क्या बोलते हैं? नाम पता होना चाहिए।
हाँ जी तो सीएन आपका है साइनो, ये आपको याद रखना है। चार्ज कितना होता है इसमें? माइनस वन। NO2 है नाइट्रो NO2 पे माइनस वन होता है, नाइट्रो। ये सब उस पीडीएफ से आपको याद करना पड़ेगा लिगेंड का अच्छे से नाम। ओके, शुरू करते हैं। तो सबसे पहले किसका नाम लिखना है? देखो, साइनो का सी, नाइट्रो का एन। अल्फाबेट में कौन पहले आता है? सी पहले आता है। तो कितने साइनो है? लिगेंड संख्या सहित कितने साइनो है? पाँच। तो पेंटा साइनो। इसके बाद अगला लिगेंड कौन है? NO2 NO2 एक ही है, सिंपल लिख दो नाइट्रो। उसके बाद जो आपका केंद्रीय परमाणु है वो कोबाल्ट है, बट कोबाल्ट जो है वो ऋणायन में आया है। अगर केंद्रीय परमाणु ऋणायन में आता है तो नाम बदलेगा और कोबाल्ट के आगे एट लग के वो हो जाएगा कोबाल्टेट। बस यही फर्क है। अगर ये कोबाल्ट प्लस वाले भाग में आता है तो सिंपल कोबाल्ट रहता है, और अगर ये कोबाल्ट माइनस वाले भाग में आया तो कोबाल्टेट हो जाएगा। तो ये हो गया कोबाल्टेट। विद इन ब्रैकेट इसकी ऑक्सीकरण अवस्था निकालनी पड़ेगी। देखो निकालते हैं, पोटेशियम का प्लस वन होता है, तीन पोटेशियम है, प्लस का तीन। इन भाई साहब के मान लो एक्स, ये कितने हैं? पांच। एक सी एन की होती है माइनस वन, पांच की होगी माइनस का पांच। NO2 पे होता है माइनस का वन, एक ही NO2 है, माइनस का वन बराबर जीरो। सॉल्व करो, माइनस पांच माइनस एक माइनस का छह, माइनस का छह प्लस का तीन माइनस का तीन, उधर जाके हो जाएगा एक्स का मान प्लस तीन, तो यहाँ पे कोबाल्ट में ऑक्सीकरण अवस्था आ गई प्लस तीन। बस ये इसका नाम हो गया, बात खत्म। इसके नाम से यौगिक बनाने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले आपने नाम को देखा, नाम में कोबाल्टेट आ रहा है। कोबाल्टेट को देख के समझ जाना कि आपका गुरुकोष्ठक ऋणायन है और आपका कोबाल्ट यहाँ बैठा हुआ है। कोबाल्ट से कितने लोग जुड़े हुए हैं? पेंटासाइनो, तो सीएन जुड़े हुए हैं पांच, नाइट्रो NO2 जुड़ा हुआ है एक। इसके ऊपर आवेश कितना है चेक करते हैं, कोबाल्ट है थ्री, दे रखा है क्वेश्चन में। अगर इससे वापस बनाना हो तो वो सिखा रहा हूं। नाइट्रो पे कितना होता है? माइनस वन आपको पता है। सीएन पे होता है माइनस का वन, पांच सीएन है, माइनस का पांच, माइनस का पांच, माइनस का वन, माइनस का छह, माइनस का छह, प्लस का तीन, माइनस का तीन, मतलब इस पूरे के ऊपर माइनस का तीन है। उसको बैलेंस किससे करना है? पोटेशियम से। माइनस के तीन को बैलेंस करने के लिए तीन पोटेशियम चाहिए होंगे, अपने आप आप कहाँ पहुंच जाओगे यहाँ पे। तो इससे ये कर सकते हैं, इससे वापस ये कर सकते हैं, सेम चीज आ रही है, मतलब नाम एकदम सही है। तो अब आप सीख चुके होंगे कि IUPAC नामकरण कैसे किया जाता है उपसहसंयोजी यौगिक का। बट आपको दो तीन बातें याद रखनी है। सबसे पहले आपको ये देखना है, सबसे पहले आपको ये देखना है कि आपका जो बंदा है उसमें धनायन वाला हिस्सा जो है वो गुरुकोष्ठक धनायन है या ऋणायन है। अगर गुरुकोष्ठक धनायन है तो ये तरीका फॉलो होगा, अगर गुरुकोष्ठक ऋणायन है तो फिर ये तरीका फॉलो होगा। इसमें पहले बाहर वाले बंदे का नाम आएगा, फिर अंदर वाले का नाम आएगा, और एक खास बात होगी कि केंद्रीय परमाणु का नाम बदल जाएगा। इसके अंदर याद रखना कि पहले क्योंकि धनायन का ही नाम लिखते हैं हमेशा और गुरुकोष्ठक धनायन है तो पहले गुरुकोष्ठक वाला नाम आएगा, केंद्रीय परमाणु के नाम में कोई परिवर्तन नहीं होगा और जो बाहर वाले बंदे का नाम है वो लास्ट में आएगा। दोनों में एक चीज कॉमन है, पहले धनायन का नाम फिर ऋणायन का नाम, क्योंकि सोडियम क्लोराइड आपको सबको पता है पहले धनायन का नाम आता है फिर ऋणायन का नाम आता है। तो स्क्रीनशॉट ले लो, टॉपिक खत्म हो चुका है। तो अब आपको एक इंपॉर्टेंट काम करना है कि एप्लीकेशन में जाकर के उस फ्री पीडीएफ को असेस करना है, सारे लिगेंड के नाम याद रखने हैं और कौन सा बंदा जब नेगेटिव में आता है तो क्या बोलते हैं, एट लग के नाम क्या आता है वो भी वहां लिखा हुआ है, वो भी आप वहां से पढ़ सकते हो। फिर हम एक क्लास और लेंगे जिसमें IUPAC की और प्रैक्टिस करेंगे। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर IUPAC नामकरण करने का ये तरीका जो एकदम सिंपल है दुनिया में आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना, कमेंट करके मुझे बताना कि आपको IUPAC कैसा लगा। हमारे ऑर्गेनिक वाले IUPAC को आप लोगों ने बहुत प्यार दिया है, वो वीडियो अभी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो लगभग साढ़े तीन लाख व्यूज़ पे पहुंच गया है। इसको भी ऐसे ही प्यार देना और इसको भी हिट करवाना। चलो जी, अब अगले वीडियो में हम लोग चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे। कमेंट करना, लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। So guys, thanks for watching, please subscribe the channel and press the bell icon for day notifications. Thank you so much. और आप व्हाट्सएप पे कॉन्टेक्ट करके एप्लीकेशन और टेस्ट सीरीज बाय कर सकते हैं। Thank you so much.